दोस्तो आज के इस वीडियो में बात करने वाले इंग्लेंड और पाकिस्तान के बीच में खेले गए पहले बंडी मुकाबले की फुल हाइलाइट के बारे में तो चलिए सुरू करते हैं और अगर आप भी इंग्लेंड के फैन हैं तो इस वीडियो को एक लाइक जरूर कर दें कार्डिफ के सोफिया गार्डेन में खेले गए पहले बंडी मुकाबले में इंग्लेंड की युवा टीम ने पाकिस्तान को 9 विकेट से हरा दिया वहीं पाकिस्तान की टीम पहले खेलते हुए सिर्फ 141 रणों पर धेर हो गई थी इसके बाद मेजबान टीम इंग्लेंड ने सिर्फ 21.05 ओवर में एक विकेट खोकर आसानी से लक्षिका पीछा कर लिया इसके साथ ही मेजबान टीम ने तीन मैचो की स्रीज में एक जिरो से बढ़त भी बना ली इंग्लेंड की इस सांधार जीद की हीरो रहे तेजगेंदबाज साकीब महमूद उन्होंने अपने 10 ओवर के स्पेल में एक मेडेन के साथ 42 रंद दे कर 4 विकेट चटकाएं इसके अलावा बैटिंग में डेविड मलान ने उन्हां तर गेंदो में 68 और जैक कॉरले ने 50 गेंदो में 58 डनों की नाबाद पाडिया खेली वहीं मलान ने जहां 8 चौके लगाएं वहीं कॉरले ने 7 चौके जरे वहीं अगर पाकिस्तान की बलेबाजी के बारे में बात करें तो इंग्लین के कपतान बेन स्टोक्स ने टोष जीतने के बाद पहले गेंद बाजी करने का फैसला लिया उनका यह फैसला बिलकुल सही साबित हुआ पहले ही ओवर में सुने पर पाकिस्तान के दो विकेट गिर गए बाबर आजम और इमामुल हक खाता खोले बिना ही पविलियन लोट गए इन दोनों को साकीब महमूद ने चलता किया इसके बाद रिजवान अहमद ने तीन चौके लगाएं लेकिन नौ गेंद में तेरे रन बना कर वह भी आउट हो गएं उन्हें लेविस ग्रेगरी ने पविलियन भेजा इसके बाद डेब्यू में साउट सकील भी सिर्फ पांच रन बना कर आउट हो गएं पांच साल बाद टीम में वापसी करने वाले सोईब मक्सूद बहतरीन ले में दिख रहें थे 32 गेंदो में 19 रनों की अपनी पारी में उन्होंने एक चौका और एक चौका लगा दिया था लेकिन इसके बाद वह रन आउट हो गएं दूसरी तरब से सलामी बलेबाज फखर जमान ने 67 गेंदो में 47 रन बनाए और एक इंड से विकेट रोक कर रखा लेकिन वह भी चौके जरने के बाद आउट हो गएं फखर के आउट होते ही एक बार फिट टीम भीखर गई वह इस दोरान फखीम असरफ 5, हसन अली 6 और साहिन अफरीदी 12 रन बना कर आउट हुएं इंग्लेंड के लिए साकीब महमूद ने 4 विकेट लिए इसके अलावा मैथ्यू पारकिंसन और क्रेग ओवर टन ने 2 दो विकेट जटके वही लेविस ग्रेगरी को एक विकेट मिला दोस्तो आज के इस वीडियो में बस इतना ही मिलते हैं अगर आपको हमारी आज की वीडियो पसंद आई हो तो इस वीडियो को लाइक करे, सेर करे, कमेंट करे और अगर चैनल पर पहली बारा है तो चैनल को सब्सक्राइब कर दे और बेल आइकन दबा दे जिससे की आपको हमारी आने वाली हर एक वीडियो की लेटेस्ट अब्डेट मिलती रहे थैंक्स पर वाचिंग इस वीडियो गाइज